इकबाल एक बहरा और गूँगा लड़का है, जो भारत के लिए क्रिकेट खेलने का सपना देखता है। हालाँकि, वह अपने पिता से निराश है, जो सोचता है कि इकबाल के दिवास्वप्न समय की बर्बादी है। इसके बजाय, वह चाहता है कि इकबाल उसकी फ़सलों की देखभाल में मदद करे और उसकी तरह किसान बने, जो एक स्थिर पेशा होगा। इकबाल की बहन, खदीजा, हालाँकि, उसे गुरुजी द्वारा संचालित एक नज़दीकी अकादमी में प्रयास करने में मदद करती है, जो एक प्रभावशाली पूर्व भारतीय कप्तान है, जो उसे उसकी प्रतिभा के लिए स्वीकार करता है। हालाँकि, जब इकबाल एक अमीर लड़के, कमल, जो अकादमी का सितारा भी है, के साथ प्रतिस्पर्धा करता है तो उसे कमल के पिता के डर से गुरुजी द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है, जो अकादमी को वित्तपोषित करता है। इकबाल स्थानीय शराबी मोहित से मदद माँगता है, जो कभी एक महान क्रिकेटर था और उसे अपना कोच बनने के लिए राजी करता है। वे इकबाल की भैंसों, भारतीय क्रिकेट टीम के वास्तविक सदस्यों के नाम पर, का उपयोग करके पास के मैदान में प्रशिक्षण लेने में सक्षम हैं। मोहित इकबाल को प्रशिक्षित करता है और उसे आंध्र प्रदेश रणजी ट्रॉफी टीम में जगह दिलाता है, जबकि इकबाल को पहले से कोई क्रिकेट का अनुभव नहीं था। इकबाल उस टीम के लिए शानदार खेलता है, जो उसके शामिल होने से पहले एक कमज़ोर टीम थी, और जल्द ही प्रेस और क्रिकेट चयनकर्ताओं द्वारा उसे नोटिस किया जाता है। हालाँकि, जब सीज़न का अंतिम मैच इकबाल और उसके प्रतिद्वंद्वी कमल के बीच होता है तो गुरुजी इकबाल को खराब गेंदबाजी करने के लिए रिश्वत देने की कोशिश करते हैं, ताकि खेल में राष्ट्रीय टीम के स्काउट कमल को राष्ट्रीय क्रिकेट टीम के लिए चुन ले। इकबाल अपने पिता की चिंता में उनके प्रस्ताव को स्वीकार कर लेता है, जो वित्तीय कठिनाइयों का सामना कर रहे हैं और अपनी ज़मीन खो सकते हैं। सौभाग्य से, एक खेल एजेंट उसे बेहतर सौदा देने में सक्षम होता है और इकबाल अपनी सामान्य तेज गति से गेंदबाजी करता है और अपनी टीम के लिए मैच जीतता है। आश्चर्यजनक रूप से वह राष्ट्रीय टीम के चयनकर्ता कपिल देव, विशेष अतिथि की भूमिका में, को भी प्रभावित करता है और भारतीय राष्ट्रीय क्रिकेट टीम में जगह बनाता है। अंत में इकबाल को भारतीय क्रिकेट टीम की नीली जर्सी पहने और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पदार्पण करने के लिए मैदान में उतरते हुए दिखाया गया है।